ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। आज के टाइम पे जो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम लोगों का है ना, वह है बीमारी को लेके। उनका सारा पैसा जो भी उन्होंने अपने पूरी कमाई रखी है, पूंजी रखी हुई है, सब डॉक्टर के पास जा रही है, सब दवा में खर्च हो रहा है। तो ये वीडियो आपके लिए है। पूज्य गुरु जी की कथा से सुन के बहुत अच्छे से बताऊंगा। बस एक बार इस उपाय को करके देख लीजिएगा, आपको फिर इस उपाय को करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। बहुत ज़्यादा कारगर उपाय है, ठीक है। इन कैसे करना है उससे पहले वीडियो को कर दीजिए लाइक, और जो भी लोग मेरी आवाज़ पहली बार सुन रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, ठीक है। देखो, ये आप इसको उपाय भी कर सकते, उपाय को का भी नाम दे सकते हो, और एक कह सकते हो कि हाँ, एक हम सरल विधि का भी इस्तेमाल कर रहे हैं, ठीक है। देखो क्या करना, आपको ऐसा कोई नियम इसमें फॉलो नहीं करना है। जब भी आपको मेडिसिन, जब भी आप दवा कराने के लिए डॉक्टर के पास जाएं, किसी भी डॉक्टर के पास दवा कराने के जाएं, उस टाइम पे करना होगा। और दूसरा, आपको इस काम को करना होगा जब आप अपना कोई टेस्ट कराने के जाएं। जैसे हम लोग जब डॉक्टर के पास जाते हैं तो क्या करते हैं, बहुत सारे टेस्ट लिख देंगे कि यहाँ पैथोलॉजी पे चले जाओ, ये करा लो, ये टेस्ट करा लो, वो टेस्ट करा लो। तो जब डॉक्टर टेस्ट लिखें तब इस उपाय को करना, और जब आप डॉक्टर से मिलने जाएँ तब इस उपाय को करके जाना, ठीक है। आपको बहुत अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। स्क्रीन पर आपको दिख रहा होगा गुड़ के बहुत सारे टुकड़े दिख रहे हैं ना। आपको इसमें से कितने टुकड़े लेने होंगे, मात्र सात टुकड़े। कितने? सात टुकड़े गिन करके बड़ा सा गुड़ लेना और उसको अच्छे तरीके से तोड़ लेना, सात टुकड़े हो जाएं, ठीक है। इसको अपने दाहिने हाथ में, राइट हैंड में रखना। और उसके बाद क्या करेंगे, जो भी व्यक्ति बीमार है वो करना चाहे तो वो करे, या फिर उसके साथ का कोई सदस्य भी कर सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। महादेव के मंदिर पे जाना, घर पे इस उपाय को नहीं कर सकते। जब भी डॉक्टर के पास जाना हो तो महादेव के मंदिर में उसके पहले जाना, सात गुड़ के टुकड़ों को लेके। कुछ भी कोई नाम बोलना ही नहीं है, ना ही महादेव के शिवलिंग के ऊपर उन गुड़ के टुकड़ों को चढ़ाना होगा। दाहिने हाथ में लेके सात बार गुड़ के टुकड़ों को लेकर के सात बार महादेव के शिवलिंग के ऊपर से घुमाना। कितने टाइम्स? सेवन टाइम्स क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, जिस दिशा में घड़ी घूमती है, ठीक है। अपने हाथ में लेके घुमा लेना। और जो भी व्यक्ति आपके घर में बीमार होगा, डॉक्टर के पास ले जाने से पहले या फिर आप उसको कोई टेस्ट कराने से पहले उसको सात गुड़ की डलियों को खिला करके और पानी पिला देना। उसका जो भी रिजल्ट आएगा बहुत ज़्यादा अच्छा आएगा। यहाँ पर एक थोड़ा सा एक्सेप्शन केस है। वो एक्सेप्शन केस क्या है कि अगर आप शुगर चेक कराने जा रहे हैं, यानी कि डायबिटीज़ चेक कराने जा रहे हैं, या फिर डायबिटीज़ के आप पेशेंट हैं, तो इस उपाय को बिल्कुल भी नहीं करेंगे। ये बिल्कुल एक हिदायत के तौर पे आपको बताया जा रहा है। बाकी इसके अलावा आपको कोई भी बीमारी है तो इस काम को करके डॉक्टर के पास जाइएगा, और जब भी उनसे सलाह लेने जाएँ तो इस काम को करिएगा, टेस्ट कराने जाएँ तो इस काम को करिएगा, रिजल्ट हमेशा अच्छा आएगा। क्योंकि भैया फिर हम शुगर वाले क्या करेंगे, तो शुगर के जो पेशेंट हैं उनको क्या करना होगा, एक लोटा तांबे के लोटे में जल भरना, ठीक है, और महादेव के शिवलिंग के ऊपर उस उसी जल से, जो एक लोटा जल है उसी जल से सात बार जल चढ़ाना, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का स्मरण करते हुए। किसका स्मरण? श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का स्मरण सात बार जल चढ़ाना होगा, उसी कलश से एक एक बार करके समर्पित करना।
जल बहता हुआ जलाधारी से नीचे गिरेगा, इस जल को रोक लेना। और जो भी व्यक्ति शुगर का पेशेंट है, डायबिटीज़ का पेशेंट है, जब वो टेस्ट कराने के लिए जाए या फिर डॉक्टर से मिलने के लिए जाए तो उसको कुंदकेश्वर महादेव के नाम से पिला देना, उसके बाद वो जाएगा तो उसका भी रिजल्ट बहुत ज़्यादा अच्छा आएगा। ठीक है, करके देखिएगा, बहुत ज़्यादा आसान सा उपाय था ये। मैंने कोशिश की आप सबको बहुत अच्छे से बताने की, ताकि आपको बहुत छोटी सी वीडियो में अच्छी जानकारी प्राप्त हो पाए, है ना। तो वीडियो पसंद आती हो तो लाइक कर दीजिए, कुछ पूछना हो नहीं समझ में आया नीचे कमेंट में पूछें, और जो भी लोग मेरी आवाज़ पहली बार सुन रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। ओम नमः शिवाय, जय महाकाल।